Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi. आपकी लाली वर्मा मैडम फिर से आ गई है Magnet Brains Hindi पर आप सभी विद्यार्थियों के समक्ष क्या बताने के लिए, ऑफ कोर्स पढ़ाने के लिए, और साथ ही साथ Magnet Brains जो कि भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म है कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन के लिए, और साथ ही साथ सभी प्रकार के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जो होते हैं उनके वीडियोस भी आप बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा हंड्रेड परसेंट फ्री देख सकते हैं और अपने आप को समाज में अव्वल दर्जे का रख सकते हैं। कैसे? क्योंकि जब करोगे आप पढ़ाई Magnet Brains पर तो कुछ भी नहीं रहेंगे डाउट, और डाउट रहते भी हैं तो हम हैं ना, कमेंट बॉक्स में लिखो और आपके हर एक समस्या का समाधान यूं किया जाएगा Magnet Brains पर। इसी तरह से हमारे साथ बने रहना है आपको हमेशा हमेशा के लिए, और किसी भी तरह का डाउट, डर, संदेह या संकोच अपने मन और मस्तिष्क में मत पालना। जो भी हो बात कह देना साक्षात। भले ही हम सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़े हुए हैं, लेकिन क्या कभी हमें लगता है कि आप कहां हम कहां? अरे भाई, ऐसा लगता है कि बस आप हमारे सामने हो और हम आपके सामने। और इसी तरह से हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है टीएलपी, वो बड़े ही अच्छे अंदाज से चलती रहती है। अब मुझे आप ये बताओ, क्या आपको जो मैं पढ़ाती हूं वो समझ में आ रहा है? जी हाँ, Bihar Board शुरू किया है आपके कहने पर, तो इसमें कोई परेशानी तो नहीं, कोई डाउट तो नहीं, ऐसा तो नहीं कि ऐसा हो काश की वैसा हो, तो जो आपका काश हो ना वो लिख देना। कोशिश करेंगे हम काश को बिल्कुल साकार करने की, क्योंकि आपके सपनों को, आपके ड्रीम्स को, आपके लक्ष्य को साकार करने की ठान ली है Magnet Brains ने, तभी तो hundred percent free online education provide कर रहा है और हमेशा करते रहेगा। इसलिए सिर्फ और सिर्फ आपको करना क्या है, वीडियो को ध्यान से देखना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी तो नोटिफिकेशंस मिलेंगे और तभी तो आप अप टू डेट रहकर वीडियोस को देख पाओगे और लाभ उठा पाओगे। साथ ही साथ शेयर करना है, अधिक से अधिक शेयर करना है। मेरी बात मानते हो ना? बताओ जल्दी, लाली मैडम की बात मानते हो? यस, I know कि आप मेरी बात मानते हो। अधिक से अधिक लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। इतना कि कहते ना, अभी अभी हमने पढ़ा ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। आपका शेयर करना, आपका सब्सक्राइब करना और आपका लाइक करना, ये हमारे संबंध को और मजबूत बनाएगा, जो कि छा जाएगा पूरी दुनिया में। इसी तरह से हमारे साथ आपको बने रहना है सदा के लिए। निश्चिंत रहिए, कभी भी आपसे हम पेड सब्सक्रिप्शन की बात नहीं करेंगे, किसी भी प्रकार के चार्ज की बात नहीं करेंगे, बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री एजुकेशन है, हमेशा रहेगी। ओके, चलो तो आ जाओ, हम चलते हैं अब अशोक वाजपेयी जी द्वारा रचित पाठ नौ, ऑफ कोर्स आविनयों, आविनयों। आ जाओ यहां पर, क्योंकि ये दृश्य, ये नजारा, ये इतना सुंदर शहर कहां का है? दक्षिण फ्रांस का।
बहुत सारे ऐसे स्थान हैं जहां पर लेखक ने चर्चा की थी। तो आज इस वीडियो में कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम करेंगे, जिसके दौरान हम लेखक परिचय देखेंगे, पाठ को पढ़ेंगे। पाठ को पढ़ने पर जो भी और अतिरिक्त प्रश्न आपके मस्तिष्क में उपजेंगे तो उनको मैं समझ कर, क्योंकि I know psychology, child psychology और आपकी विचारधारा को, क्योंकि विद्यार्थियों से मेरा बहुत पुराना नाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपके मस्तिष्क में जो भी प्रश्न उपज सकते हैं उनकी भी मैं चर्चा करूंगी और साथ ही साथ हर एक समस्या का समाधान करने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी और हमेशा करती रहूंगी। बने रहना मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक। बस यही कहूंगी, ध्यान से देखना, ये नहीं कि यहां भी हमारा ध्यान है वहां भी ध्यान है और फिर कहोगे अरे यार लाली मैडम ने ये तो हमें बताया नहीं, ये परीक्षा में आ गया। सब कुछ बता रही हूं, स्किप मत करना, ध्यान कहीं और मत लगाना। यदि आप ध्यान से देखोगे वीडियो तो रहोगे एकदम हिट। किसी भी तरह से आपको कोई भी चैप्टर जो आप वीडियो देख रहे हैं, कोई भी चैप्टर, चाहे वो गद्य खंड का हो, चाहे पाठ्यक्रम का हो, चाहे कविताओं का हो, आने वाली कविताएं हैं ना, तो उनमें आप जब ध्यान से देख लोगे तो आपको डाउट नहीं रहेगा। बस प्लीज ध्यान से देखना शुरू से लेकर अंत तक। आ जाओ अब मेरे साथ, जानते हैं सबसे पहले अशोक वाजपेयी जी के बारे में और उनके जीवन से जुड़ी हर एक बातों को जानेंगे। देखिए कितना मतलब मुस्कुराता हुआ चेहरा, कहते हैं ना कि मुस्कुराता हुआ चेहरा, अनुभवी चेहरा सबको अपनी ओर आकर्षित करता है। इसी तरह से हमें सदा प्रसन्नचित रहना चाहिए, प्रफुल्लित रहना चाहिए। और जिस तरह से खिलता हुआ फूल सबको अच्छा लगता है, उसी तरह से मुस्कुराता हुआ चेहरा भी सबको अच्छा लगता है। यदि हम रहेंगे बुझे बुझे से और सबके सामने अरे भाई ये हो गया वो हो गया ऐसा हो गया, तो एक दो बार कोई सुन लेगा हमारा, और फिर यदि हमारी यही आदत है तो दूर से देखकर सोच अरे चलो वो पका देगा नहीं तो, ऐसी भावना बन जाती है। इसलिए अपने आप को हमेशा खुश रखना है, तरोताजा रखना है, एक्टिव रखना है, स्वस्थ रखना है, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ, ठीक है। नमन करते हैं हम अशोक वाजपेयी जी को, जिन्होंने अपने अनुभव को, 19 दिनों के अनुभव को aavinyon पाठ के माध्यम से हम सबको बताया है कि दक्षिण फ्रांस में किस तरह का माहौल था और भी ऐसे कौन-कौन से स्थान थे जहां पर लेखक रुके और वहां पर उन्होंने कितनी सारी कविताएं लिखी थी, आई थिंक 35 कविताएं और 27 गद्य रचनाएं कर डाली थी उन 19 दिनों में। आ जाओ पढ़ते हैं लेखक परिचय। अशोक वाजपेयी जी का जन्म 16 जनवरी सन 1941 में दुर्ग छत्तीसगढ़ में हुआ। छत्तीसगढ़ में उनका जन्म हुआ, लेकिन उनका जीवन यापन कहाँ हुआ, मतलब वे कहाँ रहे, किंतु उनका मूल निवास सागर मध्य प्रदेश है। भारत का दिल मध्य प्रदेश, भारत का हृदय मध्य प्रदेश और वहां का सागर जिला, ठीक है। उनकी माताजी का नाम निर्मला देवी और पिताजी का नाम परमानंद वाजपेयी जी है।
उनकी प्रारंभिक शिक्षा government higher secondary school Sagar से हुई। फिर सागर विश्वविद्यालय से उन्होंने बीए और सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से अंग्रेजी में एमए किया। उन्होंने वृत्ति के रूप में भारतीय प्रशासनिक सेवा को भी अपनाया। वे भारतीय प्रशासनिक सेवा के कई पदों पर रहे और महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति पद से सेवानिवृत्त हुए। कुलपति रहे वो कॉलेज में, ठीक है। संप्रति वे दिल्ली में भारत सरकार की कला अकादमी के निदेशक हैं, ठीक है, क्योंकि अभी भी हमें इनका आशीर्वाद, इनकी रचनाएं प्राप्त होती हैं। ये हम हम सौभाग्यशाली हैं कि अशोक वाजपेयी जी हमारे साथ हैं। अशोक वाजपेयी जी की लगभग तीन दर्जन मौलिक और संपादित कृतियां प्रकाशित हैं, लगभग तीन दर्जन जो कि लिखित है, और भी कई होंगी। शहर अब भी संभावना है, शहर अब भी संभावना है। एक पतंग अनंत में, पतंग उड़ाई है कभी? मकर संक्रांति के अवसर पर पतंग उड़ाई जाती हैं। क्या आप पतंग उड़ाते हो? हम्म, मुझे नहीं आती है पतंग उड़ाना, यदि आपको आता है तो बताना मुझे। तत्पुरुष, कहीं नहीं वहीं, कहीं नहीं वहीं, <laughs> क्या रचना है। बहुरी अकेला, थोड़ी सी जगह, दुख चिट्ठीर सा आदि उनके कविता संकलन है। फिलहाल कुछ पूर्वग्रह, समय से बाहर, कविता का गल्प, कवि कह गया है आदि उनकी आलोचना की पुस्तकें हैं। अब यहां पर बात आती है आलोचना शब्द, तो आलोचना शब्द का अर्थ निंदा नहीं होता, ठीक है। आलोचना शब्द का अर्थ होता है किसी भी व्यक्ति, वस्तु, रचना के बारे में आराम से बिल्कुल उसको ऑब्जर्व किया, इसमें क्या अच्छाइयां हैं उनको भी बताया कि वाह क्या बात है, ये शामिल हुआ, ये बहुत अच्छी बात है, क्या होना चाहिए और क्या कमियां हैं उनको बताया। सिर्फ कमियां बताकर पल्ला नहीं झाड़ा कि बस कमियां बता दी और चलते बने, उन कमियों को कैसे पूरा किया जाए वो भी बताना आलोचना कहलाता है। तो अक्सर हम हमको लगता है कि आलोचना मतलब सिर्फ निंदा होता है, निंदा नहीं। आलोचना मीन्स उसको ध्यान से देखना। लोचन मीन्स क्या होते हैं? नयन, आंखें, नेत्र, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक देखकर उसकी अच्छाइयां, उसकी कमियों को जानकर और उस कमियों को पूरा करना आलोचना कहलाता है। तो उनकी आलोचना की भी पुस्तकें हैं। उनके द्वारा संपादित पुस्तकों की सूची भी लंबी है, जैसे तीसरा साक्ष्य, साहित्य विनोद, कला विनोद, कविता का जनपद, मुक्ति बोध, शमशेर और अज्ञेय, शमशेर बहादुर सिंह, सच हीरानंद सच्चिदानंद वात्सायन अज्ञेय की चुनी हुई कविताओं का संपादन आदि। उन्होंने कई पत्रिकाओं का संपादन किया। यहाँ तो कम से कम तीन दर्जन मौलिक संपादित कृतियां लिखी दिया है, यहाँ तो लिखा है कई पत्रिकाओं का संपादन किया, अर्थात अनगिनत।
और लिखा है कि जिनमें संवेद, पहचान, पूर्वग्रह, बहुवचन, कविता एशिया, समास आदि प्रमुख हैं। अशोक वाजपेयी जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार, दयावती मोदी कवि शिखर सम्मान, फ्रेंच सरकार का office of the order of cross 2004 सम्मान आदि प्राप्त हो चुके हैं। यार धन्य हैं हम। आप सोच रहे हो हम? जी हाँ, हम धन्य हैं जो उनकी रचनाओं को पढ़ रहे हैं। हम धन्य हैं जो इतनी महान हस्ती की रचनाओं को पढ़कर एक दूसरे से कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, अर्थात एक दूसरे से ज्ञान अर्जन कर रहे हैं, आदान प्रदान कर रहे हैं। तो हम किस्मत वाले हैं जो हमें उनकी रचनाओं को पढ़ने का, और मैं बहुत लकी हूं कि Magnet Brains के माध्यम से मुझे ये चैप्टर या हर एक कविता या पाठ पढ़ाने का सुअवसर प्राप्त हुआ। मैं लकी हूं कि मुझे आप जैसे विद्यार्थियों के पास आने का अवसर मिला, भले ही वो सोशल मीडिया ही क्यों ना हो। ठीक है, समझ में आया? अब चलते हैं हम आगे कि और क्या है। सर्जक साहित्यकार अशोक वाजपेयी जी द्वारा रचित प्रस्तुत पाठ में एक संलिष्ट रचना धर्मिता की अंतरंग झलक है, क्योंकि वे गए थे aavinyon, वहां पर 19 दिनों तक रहे थे। वे 19 दिनों में रहकर क्या अनुभव किया, क्या उनको लगा, वो सारी जानकारी है। यह पाठ उनके aavinyon नामक गद्य एवं कविता के सर्जनात्मक संग्रह से संकलित है। इसी नाम के संग्रह में उनकी सर्जनात्मक गद्य की कुछ रचनाएं और कविताएं हैं। अभी देखा ना कि 19 दिनों में उन्होंने 35 कविताएं लिखी थी और 27 गद्य रचनाएं की थी, जिनमें से दोनों विधाओं की दो रचनाओं के साथ पुस्तक की भूमिका भी किंचित संपादित रूप में यहां प्रस्तुत है। aavinyon दक्षिण फ्रांस का एक मध्ययुगीन ईसाई मठ है, जहां लेखक ने 20 एक दिनों तक, लगभग 20 एक दिनों मतलब 19 दिनों तक एकांत रचनात्मक प्रवास का अवसर पाया। एकांत भी लिखा है। एकांत क्यों लिखा है? क्योंकि जो मठ था ला शत्रुज, वो मौन स्थान रहता था एकदम, वहां कोई मतलब ऐसा लगता था कि उन्होंने लिखा है सुन अच्छी रात, डरावनी रात, साथ ही साथ कुछ चाहने वाली रात, आसक्ति वाली रात, एकदम पिन ड्रॉप साइलेंस जैसा। वहां पर शोर शराबा नहीं, तो बहुत अच्छे से कल्पना की जा सकती है, रचनाएं की जा सकती हैं। तो वो यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि एकांत रचनात्मक प्रवास का अवसर मिला उनको, जो कि उनके जीवन में अविस्मरणीय रहा। अविस्मरणीय मीन्स जिसे भूला ना जा सके, ठीक है। अब प्रवास के दौरान लगभग प्रतिदिन गद्य और कविताएं लिखी थी, और साथ ही साथ इस तरह हिंदी ही नहीं, भारत के भिन्न स्थान और परिवेश के एकांत प्रवास में एक निश्चित स्थान और समय से अनुबद्ध मानस के सृजनात्मक अनुष्ठान का साक्षी यह पाठ एक वैश्विक जागरूकता और संस्कृति बोध से परिपूर्ण रचनाकार के मानस अंतरंग झलक पेश करते हुए यह दिखाता है कि रचनाएं कैसे रूप आकार ग्रहण करती हैं। रचनाएं भी रूप और आकार ग्रहण करती हैं।
कोई रचना कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, आज भी उतनी ही प्रभावी होती है। जैसे सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आज भी उस कविता को उसी जोश, उसी वीरता के साथ, उसी ओज के साथ पढ़ा जाता है, समझा जाता है। ठीक है, तो यही कहने का प्रयास है यहाँ पर कि यहाँ पर लिखा है कि भारत से भिन्न स्थान और परिवेश के एकांत प्रवास में एक निश्चित स्थान और समय से अनुबद्ध मानस के सर्जनात्मक अनुष्ठान का साक्षी है पाठ वैश्विक जागरूकता, मतलब ग्लोबल अवेयरनेस और संस्कृति बोध से परिपूर्ण रचनाकार के मानस, मानस समझते हो, मस्तिष्क अंतरंग झलक पेश करते हुए यह दिखाता है कि रचनाएं कैसे रूप आकार ग्रहण करती हैं। कोई भी रचना महज एक शब्द व्यवस्था पर नहीं होती, उसकी निर्माण प्रक्रिया में रचनाकार की प्रतिभा। देखो कितनी अच्छी बात कही है, इसको ध्यान से सुनना कि कोई भी रचना महज एक शब्द की व्यवस्था नहीं होती। सिर्फ ऐसा नहीं है कि कोई भी रचना हो, चाहे वो कविता हो या गद्य रचना, वो सिर्फ एक शब्द से शुरू हुई और एक ही शब्द पर समाप्त हो गई। नो, कोई भी रचना महज एक शब्द व्यवस्था पर नहीं होती, उसकी निर्माण प्रक्रिया में रचनाकार की प्रतिभा, उसके जटिल मानस के साथ स्थान और परिवेश की भूमिका अति महत्वपूर्ण होती है। तभी तो जैसा माहौल मिलता है, जैसा एटमॉस्फेयर रहता है, जैसे संगति में हम रहते हैं, उसका प्रभाव हम पर पड़ता है। तभी तो हम कहते हैं ना कि हमारी जो पहचान है कि मैं कौन हूं, मैं ये हूं, क्या हूं मैं, मैं तो कुछ भी नहीं हूं, क्योंकि मैं जब अपनी पहचान बताऊंगा तो मैं अपनी पहचान के आसपास सब कुछ बताना पड़ेगा। मेरा नाम, जैसे मैंने कहा मैं लाली हूं, अरे भाई तो क्या हुआ, कौन लाली, कैसी लाली, कहाँ है लाली, और भी कई लाली होंगी। नहीं नहीं, मैं लाली वर्मा हूं, हो सकता है और भी कई लाली वर्मा हूं। और क्या पहचान है, मैं यहाँ रहती हूँ, मैं इस परिवार की हूँ, मैं ये पढ़ाती हूँ, मैं ये करती हूँ। तब जाकर हम सारे आ, मतलब मेरा स्थान कहाँ है, मेरा जन्म कहाँ हुआ, मेरी जाति क्या है, मेरा गोत्र क्या है, मेरा कर्म क्या है, मेरा जन्म स्थान कर्म स्थान कहाँ है, वो सब कुछ मुझे बताना होगा, तब जाकर कहीं मैं अपनी पहचान बता पाऊंगी। समझ रहे हो कि हमारी पहचान सिर्फ हमसे नहीं होती है, हमसे जुड़े हर एक व्यक्ति, वस्तु, स्थान, हाव भाव सबसे होती है। इसलिए कुछ भी करने से पहले, कहीं भी जाने से पहले थिंक अबाउट कि इसका परिणाम क्या होगा। हो सकता है हम जो करने जा रहे हैं उसके कारण हमारे अपनों को कोई दुख पहुंच जाए, तो रुकना है, थोड़ा सा रुकना है कि हम इसी आधार पर अपने कार्य को करेंगे जिसमें किसी भी को भी आहत या दुख ना हो। ठीक है, सो, चलते हैं हम भी aavinyon, एक ऐसे शहर में जहां पर एकदम साइलेंट मूक छाया रहता है, एक ऐसा ईसाई मठ जहां पर एक ऐसा स्थान है, पवित्र स्थान है जहां पर बिल्कुल मूक माध्यम से, मतलब एकदम चुपचाप मौन धारण करके सारे कार्य किए जाते हैं। तो लेखक भी वहीं निवास किए और उन्होंने वहां पर रहकर कई रचनाएं की और उन्होंने अपना अद्भुत, या यूं कहें कि अपना अविस्मरणीय जो वक्त था उसको हम सबके साथ साझा किया। ठीक है, चलो तो पढ़ते हैं और पढ़ते पढ़ते जो भी प्रश्न उपजेंगे या प्रश्न निर्माण हो सकते हैं उनकी भी हम चर्चा करेंगे। लगभग 10 वर्ष पहले पहली बार aavinyon गया। लेखक ने कहा है कि लगभग 10 वर्ष हो गए होंगे उस आ, समय में aavinyon गया था। दक्षिण फ्रांस में रोन नदी के किनारे बसा, आ, बिहार के डुमराव में, हम्म बिहार की बात कर रही हूँ, आपके <laughs> बिल्कुल स्टेट की बात कर रही हूँ। बिहार में डुमराव है और डुमराव में सोन नदी है। सोन नदी क्यों प्रसिद्ध है, डुमराव क्यों प्रसिद्ध है? बिस्मिल्लाह खां, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का नाम आपने सुना होगा, जो शहनाई वादक थे। तो शहनाई में जिस रीढ़ का प्रयोग किया जाता है ना, रीढ़ जो फूक ले, फूकने के लिए प्रयोग में लाई जाती है, वो डुमराव की सोन नदी के तट पर पाई जाती है, नरकट घास। तो बिहार की बात है तो यहाँ सोन नदी मत लिख देना <laughs> क्योंकि वो आपके वहां की है। ये सोन नहीं, ये रोन नदी है, रा रथ वाला। हाँ, तो लिखा है फ्रांस में, दक्षिण फ्रांस में रोन नदी के किनारे बसा एक पुराना शहर है जहां कभी कुछ समय के लिए पोप राजधानी थी और अब गर्मियों में फ्रांस और यूरोप का एक अत्यंत प्रसिद्ध और लोकप्रिय रंग समारोह हर वर्ष होता है। हर वर्ष वो इतना रंगारंग कार्यक्रम होता है, सब लोग आते हैं, अपने अपनी व्यक्ति अभिव्यक्ति करते हैं और उसके साथ ही साथ फिर वहां साइलेंटली काम होता है। ठीक है, उस वर्ष वहां भारत केंद्र में था। पीटर बुक का विवादास्पद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किए जाने वाला था। कहां पर? वहीं पर। ठीक है, भारत केंद्र था, मतलब समझ रहे हो कि उस समारोह में भारत के जो थे पीटर बुक का विवादास्पद महाभारत उस कार्यक्रम में सबसे पहले प्रस्तुत किया जाने वाला था, महाभारत। ठीक है, तो उसी के लिए लेखक को भी वहां आमंत्रित किया था, लेखक को भी इनवाइट किया गया था कि प्लीज कृपया पधारें, इसीलिए लेखक वहां गए थे। ठीक है, तो लिखा है यहाँ कि गर्मियों में फ्रांस और यूरोप का अत्यंत प्रसिद्ध और लोकप्रिय रंग समारोह हर वर्ष होता है। उस वर्ष, मतलब जिस वर्ष लेखक गए थे उस वर्ष भारत केंद्र था, मतलब भारत के केंद्र बिंदु मानकर या भारत प्रमुख रूप से वहां पर प्रस्तुति देने वाला था। और क्या, महाभारत ग्रंथ के बारे में पीटर बुक का विवादास्पद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किया जाने वाला था और उन्होंने मुझे निमंत्रण भेजा था, मतलब मुझे, मतलब लेखक को। <laughs> रोन नदी के दूसरी ओर आविन्यो का एक हिस्सा है जो लगभग स्वतंत्र है। नाम है वील नव्य आविन्यो। वहां दरअसल फ्रेंच शासकों ने पोप की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए किला बनवाया था। उसी में काथूसियन संप्रदाय का एक ईसाई मठ बना था ला शत्रुज। ध्यान से सुनना, ये प्रश्न पूछे ही पूछे जाएंगे कि आविन्यो क्या है, या फिर वील नव्य क्या है, या फिर ला शत्रुज क्या है। अति अति आवश्यक, अति महत्वपूर्ण, कंपलसरीली इनसे प्रश्न आएंगे ही आएंगे। सो इन बातों को ध्यान से सुन लो कि रोन नदी के दूसरी ओर आविन्यो का एक हिस्सा है जो लगभग स्वतंत्र है, नाम है वील नव आविन्यो। ठीक है, रोन नदी के दूसरी तरफ वील नव आविन्यो है। वहां दरअसल फ्रेंच शासकों ने पोप की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए किला बनवाया था। कहां पर? वील नव आविन्यो में। ओके, उसी में काथूसियन संप्रदाय का ईसाई मठ बना है जो कि नाम है ला शत्रुज। चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक उसका धार्मिक उपयोग होता रहा। अब इसमें एक कला केंद्र स्थापित हो गया। किसमें? ला शत्रुज में। कहां है? वीलनव में। वो कहां है? आविन्यो का हिस्सा है। ठीक है, ये ध्यान रखते जाना। मेरा प्रवास वहां 19 दिन का था। लेखक ने बताया कि 24 अक्टूबर से 10 नवंबर तक, ठीक है, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 8 दिन हो गए और 10 दिन हो गए 18, मतलब आने तक, जाने से आने तक लगभग 19 दिन। उन्नीस सौ चौरानवे की दोपहर कुल 19 दिनों में 35 कविताएं, 19 दिनों में उन्होंने 35 कविताएं लिखी और सत्य 27 गद्य रचनाएं लिखी। प्रश्न आएगा कि लेखक ने कब, मतलब लेखक आविन्यो में कब से कब तक रहे, तो याद रखना 24 अक्टूबर से 10 नवंबर तक लेखक आविन्यो में रहे और वहां पर रहकर उन्होंने 35 कविताएं और 27 गद्य रचनाएं लिखी। अति अति महत्वपूर्ण। फिर है आविन्यो फ्रांस का एक प्रमुख कला केंद्र रहा है। पिकासो की विख्यात कृति का शीर्षक है लामादा मोजेल। आविन्यो प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। देखो अब यहां पर प्रतीक्षा करते हैं पत्थर, ये कवि की रचना है। पत्थर किसी देवता या काल की पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं। पत्थर धीरज से रेशा रेशा झिरते हुए, शिरा शिरा घिलते हुए प्रतीक्षारत रहते हैं एंथन। बिना शब्द कविता लिखते हैं पत्थर, पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। ये कवि की रचना है, प्रतीक्षारत हैं पत्थर। बिना शब्द कविता लिखते हैं पत्थर, पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। तो यहां पर लेखक ने अपनी कविता के माध्यम से पत्थरों का मानवीकरण किया है। अब थोड़ा सा मैं बता दूं कि अलंकार होते हैं, मानवीकरण भी एक अलंकार है और इसमें मुख्य रूप से यूं कहूं कि कविताओं की सुंदरता अलंकारों से ही बढ़ती है। जैसे हम लोग आभूषण पहनते हैं, जेवर पहनते हैं, ज्वेलरी पहनते हैं ना, और सुंदर दिखने लगते हैं। अच्छा, कभी मैं आऊंगी पहनकर, हाँ, फिर आपको बताऊंगी, जब अलंकार पढ़ाऊंगी ना तब बताऊंगी आपको। और आपने देखा ही होगा कि जिस तरह से आभूषण पहनने वाले की सुंदरता बढ़ाते हैं, उसी प्रकार से अलंकार कविताओं की शोभा बढ़ाते हैं। तो यहाँ लिखा है प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। इस कविता में कवि ने पूरी तरह से मानवीकरण किया है, क्योंकि इस कविता में उन्होंने उन शब्दों का, उन क्रियाओं का वर्णन किया है जिनका उपयोग मनुष्य करता है। प्रतीक्षा कौन करता है? मनुष्य। एक और कविता की पंक्तियां याद आई मुझे कि एक बीते के बराबर, बीता समझते हो, ये ऐसा बालिश, ठीक है, एक बीते के बराबर यह हरा ठिगना चना। बताना कौन सा अलंकार है? एक बीते के बराबर यह हरा ठिगना चना, बांधे मुरैठा शीश पर छोटे गुलाबी फूल का, पास ही मिलकर खड़ी है बीच में अलसी हटीली, देह की पतली कमर की है लचीली। क्या है ये, किसका वर्णन है? हाँ, हाथ पीले कर लिए हैं ब्याह मंडप में पधारी। क्या लग रहा है आपको? हाथ पीले कर लिए हैं ब्याह मंडप में पधारी, ऐसा लग रहा है ना कि विवाह के लिए एक कन्या तैयार है। लेकिन ये सरसों की खेती के लिए उन्होंने कहा है हाथ पीले कर लिए हैं ब्याह मंडप में पधारी। तो उन क्रियाओं का, उन शब्दों का प्रयोग प्रकृति पर करना जिनका कि मानव के लिए किया जाता है, और मानव के अलावा यदि प्रकृति पर उन्हीं शब्दों का, उन्हीं क्रियाओं का प्रयोग होता है तो वहां मानवीकरण अलंकार होता है। क्लियर हुआ? और डिटेल में हम जानेंगे वीडियो में। तो यहां पर कविता में प्रतीक्षा करते हैं पत्थर कविता में कवि ने मानवीकरण किया है। लिखा है प्रतीक्षा करते हैं पत्थर धीरज से रेशा रेशा झिरते हुए, शिरा शिरा घिलते हुए, प्रतीक्षारत हैं पत्थर, बिना शब्द कविता लिखते हैं पत्थर, पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। और मनुष्य और पत्थर की समानता भी बताई है कि जिस तरह से मनुष्य हमेशा आ, मतलब सुख दुख ये सब झेलता रहता है, अच्छाई बुराई बर सब कुछ झेलता है, उसी तरह से पत्थर भी तो शीत ताप सब कुछ झेलता है। पुराना सदियों से चला आ रहा है पत्थर अनुभव, उसी तरह से मनुष्य का भी तो इतिहास है। तो ये समानता बताई है पत्थर और मनुष्य की। नदी के किनारे भी नदी है। अब उन्होंने और बताया कि वहां का जो दृश्य है वो बहुत मनमोहक है। नदी के किनारे भी नदी है, यहाँ पास में ही रोन नदी है। याद रखना कौन सी नदी? रोन। कहते होंगे लाइन कैसे खींचती हैं, अरे यार नहीं आती मुझे अच्छे से, चलो रोन स्ट्रेट अभी भी नहीं है। इस तरफ वीलनव और दूसरी तरफ aavinyon. रोन नदी के एक तरफ है वीलनव छोटा गांव और दूसरी तरफ है aavinyon. तट पर बैठा तो कई बार लगता कि जल स्थिर है। जब तट मीन्स किनारा, हम्म? ऐसा लगता है कि जल तो स्थिर है और किनारा चल रहा है। नदी तट पर बैठना भी नदी के साथ बहना है, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम नदी झरनों को देखें और हमारा मन भी उन्हीं की तरह ना हो। कई बार नदी स्थिर होती है, हम तट पर बैठे रहते हैं। नदी के पास होना नदी है। नदी किसी को अनदेखा नहीं करती, वह सबको भिगो देती है, बहुत अच्छा अनुभव देती है, अपने साथ करती है। उसी प्रकार कविता में हम बार बार ही शामिल हो जाते हैं। यहाँ पर कवि ने नदी और कविता की तुलना की है। नदी और कविता में समानता दिखाई है। किस तरह से? कि जिस तरह से नदी एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहती रहती है, बहती रहती है और समुद्र में मिल जाती है, सागर में मिल जाती है। लेकिन क्या सागर या समुद्र में मिलने पर नदी का पानी खत्म हो जाता है? नो। उसी तरह से कविताएं भी तो सदियों से चली आ रही हैं। अभी मैंने कहा ना सिंहासन हिल उठे, और भी ऐसी बहुत सारी कविताएं हैं। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, बहुत सारी कविताएं हैं जो कई मतलब वर्षों पहले लिखी गई हैं, लेकिन आज भी उनमें जोश है, उनमें उमंग है। पुष्प की अभिलाषा, बहुत सारी कविताएं, ठीक है। तो यहाँ पर कविता और नदी में यही समानता है कि नदी बहती हुई सागर में मिलती है, फिर भी वो जल रिक्त नहीं होती। उसी तरह से कविताएं भी ऐतिहासिक रूप में चली आ रही हैं, परंतु वो शब्द रिक्त नहीं होती। हमेशा नदी जल से भरी रहती है, कविताएं शब्दों से भरी रहती हैं। तो ये नदी और कविता की समानता है, ठीक। लिखा है कि नदी के पास होना नदी होना है। नदी किसी को अनदेखा नहीं करती, वह सबको भिगोती है, अपने साथ करती है। उसी प्रकार कविता में हम बार बार शामिल हो जाते हैं। जो भी कविता है, जो भी रचना है, उसको दिल से पढ़ो ना, भावनाओं के साथ, तो ऐसा लगता है कि हम भी उसी के हिस्सा हैं, वो हमसे बिल्कुल भी अलग नहीं लगती। एकाकार हो जाते हैं, हम उसमें शामिल हो जाते हैं, हम उसमें समा जाते हैं। जैसे आ, मैं मेरी कविता फिर से सुनाऊं कि एक बार मैंने सुनाई थी कि आशावादी हूं जीवन में, नहीं प्रभुता की प्यासी, चेहरे पर मुस्कान है रहती, रहती नहीं उदासी। हिंदी भाषा प्यारी मुझको, नहीं हूं मैं बहुभाषी, नित नूतन ज्ञान अर्जन को मैं रहती हूं अभिलाषी। करती हूं मैं काम वही जो मेरे मन को भाता है, अपनों को धोखे में रखना मुझे कभी नहीं आता है। कभी सफलता कभी विफलता, जीवन का ये रंग है। कभी ये लगता सीधा साधा, कभी की जैसे वक्र है। जहां भी रहती जहां मैं जाती, प्यार मुझे सबसे मिलता, मेरा मुझ में नहीं है कुछ भी, सब कुछ है रब से मिलता। ना मैं कवयित्री, ना ही लेखिका, ना ही ना ये कविता, ना ही दोहा, ना ही है ये चौपाई। आत्मकथ्य लिख दिया है मैंने, इससे अच्छा ना लिख पाई। ना मैं मेनका, ना मैं उर्वशी, ना ही दुर्गा काली, सीधी साधी नारी हूं, नाम है मेरा लाली। ये मेरी कविता है। और भी कई कविताओं की रचनाएं करती हूँ, जैसे बहुत सारी कविताएं लिखी हैं और मैंने आपको बताया था कि सुविचार तो मैं हर दिन लिखती हूँ, स्टेटस पर सुविचार रहता है। तो बहुत सारी रचनाएं करने के लिए, लेकिन यूं ही नहीं कि आ, मतलब कहीं भी कैसे भी लिख दो, कविता लिखने के लिए शब्द चाहिए और उसमें थोड़ा सा हमें सुकून, जैसे लेखक गए थे ना वहाँ एकदम मौन वातावरण में उन्होंने कितनी सारी रचनाएं कर डाली। तो रचना मतलब शब्दों को या कविता को शब्दबद्ध करने के लिए शांति और एकांत की आवश्यकता होती है। इसलिए मेहनत इतनी खामोशी से करना मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि आपकी सफलता शोर मचा दे। फिर मिलेंगे हम जब आप सफलता के शिखर पर पहुंचोगे, ठीक है। तो यही बताया है कि कविता और नदी भी एक समान होती है। आशा करती हूँ बहुत अच्छे से आपने सुना, समझा और इसी तरह से हर एक पार्ट को सुनेंगे, समझेंगे और जो भी डाउट होंगे उनको अवश्य लिखेंगे। बिल्कुल डर या संकोच नहीं करना है। मैग्नेट ब्रेन से आपके लिए जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी हंड्रेड परसेंट फ्री प्रोवाइड कर रहा है, करता रहेगा। हिंदी के वीडियो देखना है आपको, मैं तो कहती हूँ सभी विषय के वीडियोस देखिए, बट अभी लाली मैडम है तो हिंदी की बात करेंगी। Just type Magnet Brains Hindi और आपको क्लास टेंथ हिंदी क्या देखना है, क्या आपको आपकी पाठ्य पुस्तकें जो हैं गोधूली और वर्णिका उनका पाठ्य परिचय चाहिए, पाठ्यक्रम? यस ऑफ कोर्स, तो क्लिक करिए पाठ्यक्रम का वीडियो। जैसे ही क्लिक करेंगे लाली मैडम प्रकट हो जाएंगी और वो बताएंगी बहुत आसान तरीके से आपकी दोनों पुस्तकों में कितने पाठ हैं, कौन कवि या लेखक हैं, जो भी शीर्षक दिया होगा, जो भी टाइटल, उसका इंट्रोडक्शन भी देंगे। तो पाठ्यक्रम का वीडियो देखते ही आपको हिंदी में जितने चैप्टर्स हैं उनमें कोई भी डाउट नहीं रहेगा और वीडियो पसंद जरूर आएगा। तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर जरूर करना, अधिक से अधिक शेयर करना ताकि आपका और हमारा साथ यूं ही मजबूती से बना रहे, हम और आप सदा कनेक्टेड रहें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहना, खुश रहना, bye bye, thank you so much.